नमस्कार, द उत्तराखंड न्यूज में आपका स्वागत है। सीमांत सहित अन्य जनपदों की आज की मुख्य खबरों में सीमांत जनपद पिथौरागढ़ में बच्चों द्वारा तैयार की गई राखियां अब अपने हिंदुस्तान सहित अमेरिका और जर्मनी के भाइयों की कलाई में भी सजी वहां नजर आएंगी, जिसकी डिमांड मिलने पर राखियां तैयार की जा रही हैं। यह जानकारी घनश्याम ओली चाइल्ड वेलफेयर सोसाइटी के अध्यक्ष अजय ओली ने देते हुए बताया कि सोसाइटी के बच्चे बीते वर्षों से इको फ्रेंडली राखी तैयार करने के साथ ही सीमा पर तैनात जवानों सहित अन्य स्थानों को भेजते आ रहे हैं। बताया संस्था द्वारा बीते सात वर्षों में पाँच लाख से अधिक राखियां तैयार की गई हैं, जिसको लेकर देश के राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, प्रदेश के मुख्यमंत्री और शिक्षा मंत्री सहित अन्य वरिष्ठ नेताओं व अधिकारियों ने सराहना की है। संस्था अध्यक्ष ने बताया कि इस बार संस्था के बच्चों द्वारा चालीस हजार से अधिक सीड व प्लांटेबल की राखियां तैयार की जा रही हैं। इनके इस्तेमाल के बाद इन्हें गमले या जमीन पर रोपा भी जा सकता है। राखी तैयार करने में उत्साह के साथ संस्था की मुस्कान, प्रेमा, लक्ष्मी, सपना, मीनाक्षी, विजय, कृष्णा, नीरा, नेहा और मंजू आदि जुटी हुई हैं।
या हम टाइम निकाल के हैंडमेड राखी बनाते हैं। आपको जो भी राखी पसंद आ रही है आप ले सकते हैं।
इस बार seed rakhi.
Make every Rakhi count for the environment.
सीमांत जनपद पिथौरागढ़ के गंगोलीहाट निवासी दीप्ति बिष्ट की बिटिया गंभीर बीमारी से जूझ रही है, जिसका उपचार दिल्ली के एम्स में चल रहा है। बिटिया के इलाज में अभी तक परिवार की पूरी जमा पूंजी खर्च हो चुकी है और चिकित्सकों के मुताबिक अभी और खर्चा होना बताया गया है। परिवार द्वारा अभी तक के उपचार में पूरे पैसे खर्च होने के कारण आगे का उपचार कराना संभव नहीं हो पा, जिसको लेकर बिटिया की मां दीप्ति ने लोगों से सहयोग की अपील की है। कमला फाउंडेशन के संस्थापक व समाजसेवी पंकज सिंह अपने स्तर से बालिका के उपचार के लिए हर संभव प्रयास कर रहे हैं। उन्होंने सभी लोगों से भी सहयोग की अपील करते हुए इस गूगल पे नंबर सात आठ तीन शून्य दो शून्य सात चार सात तीन पर सहयोग करने की अपील की है। भारत नेपाल सीमा पर दोनों देशों को जोड़ने वाले अंतर्राष्ट्रीय झूला पुलों के खुलने और बंद करने के समय को बढ़ाने की मांग बीते दिनों दोनों देशों के अधिकारियों के मध्य हुई बैठक में नेपाल के अधिकारियों ने रखी थी, जिस पर जिलाधिकारी रीना जोशी की सहमति से पुलों के खुलने और बंद होने के समय में बदलाव किया गया है। जिलाधिकारी रीना जोशी ने बताया कि मार्च से अक्टूबर तक पुलों के खुलने का समय सुबह छह बजे और बंद होने का समय सायं सात बजे रहेगा। नवंबर से फरवरी तक पुल सुबह छह बजे खुलेंगे और सायं छह बजे बंद होंगे। वन्य जीव अंगों की अवैध तस्करी के मामले में एसटीएफ की टीम ने बड़ी कार्रवाई करते हुए उत्तराखंड में अभी तक की सबसे बड़ी टाइगर गुलदार की खाल बरामद कर चार आरोपियों को गिरफ्तार किया है। चारों आरोपी पिथौरागढ़ जिले के बताए जा रहे हैं। इनका नेटवर्क दिल्ली तक फैला बताया गया है। मिली जानकारी के अनुसार प्रदेश में बढ़ रहे वन्यजीव तस्करी के मामले को देखते हुए एसएसपी एसटीएफ आयुष अग्रवाल के आदेशानुसार सीओ एसटीएफ सुमित पांडे के नेतृत्व में STF wild life crime control bureau व तराई पूर्वी वन प्रभाग हल्द्वानी एसओजी की संयुक्त टीम द्वारा बीती रात खटीमा क्षेत्र में कार्रवाई कर चार शातिर वन्यजीव तस्करों को गिरफ्तार कर उनके कब्जे से गुलदार बाघ की खाल, जिसका वजन पंद्रह किलो बताया गया है, और गुलदार की हड्डियां बरामद की गई। चारों आरोपी कृष्ण बहादुर, गजेंद्र सिंह, संजय कुमार और हरीश कुमार निवासी पिथौरागढ़ के बताए जा रहे हैं। बताया गया है कि वे बीते लंबे समय से वन्यजीव अंगों की तस्करी में लिप्त हैं। बीती शाम एसटीएफ को गोपनीय सूचना मिली कि चार शातिर तस्कर एक सफेद रंग की बोलेरो वाहन से खटीमा की ओर आ रहे हैं। सूचना मिलते ही संयुक्त टीम द्वारा घेराबंदी कर आरोपियों को गिरफ्तार कर गुलदार की खाल व हड्डियां बरामद कर ली। आरोपियों के खिलाफ वन्य जीव जंतु संरक्षण अधिनियम की विभिन्न धाराओं में अभियोग पंजीकृत किया गया है। आरोपियों से एसटीएफ द्वारा पूछताछ की जा रही है। एसटीएफ की इस कार्रवाई में आरक्षी महेंद्र गिरी व किशोर कुमार की विशेष भूमिका रही है। एसटीएफ एसएसपी ने जनता से अपील करते हुए वन्यजीव तस्करों के बारे में कोई सूचना मिलने पर निकट के पुलिस स्टेशन या एसटीएफ उत्तराखंड से संपर्क करने को कहा है। बीते शुक्रवार की रात से शुरू हुई बारिश बीते दिवस प्रदेश के जिलों के कई स्थानों पर कहीं जारी रही तो कहीं रुकी थी, पर बीती रात फिर से जनपदों के विभिन्न क्षेत्रों में बारिश हुई। बारिश के कारण पहाड़ियों से मलबा गिरने से यातायात प्रभावित होने के साथ ही नदी नाले भी उफान पर आ गए। बीते दिवस उत्तरकाशी में भारी बारिश के कारण काफ़ी नुकसान होना बताया गया है। राज्य मौसम विज्ञान केंद्र द्वारा आज रविवार को प्रदेश के जनपदों के अलग अलग स्थानों पर भारी व मध्यम बारिश आंधी की संभावना व्यक्त की गई है। इसके अतिरिक्त आज देहरादून, टिहरी, पौड़ी, नैनीताल, चंपावत, बागेश्वर, अल्मोड़ा, पिथौरागढ़ जनपद के विभिन्न क्षेत्रों में मध्यम व गरज के साथ बारिश होने की संभावना व्यक्त करते हुए कई स्थानों पर आकाशीय बिजली गिरने व संवेदनशील क्षेत्रों में भूस्खलन, पहाड़ी दरकना, जल भराव आदि की संभावना भी जताई गई है। सीमांत जनपद पिथौरागढ़ की बात करें तो यहाँ बीती रात से शुरू हुई बारिश सुबह तक लगातार जारी थी। बारिश के कारण कई स्थानों पर भूस्खलन, मार्गों में मलबा आने से यातायात प्रभावित रहा और नदी नाले भी उफान पर हैं। काली नदी चेतावनी लेवल से ऊपर बह रही है। शुक्रवार की रात मंगापानी तहसील के जारा जिबली में अतिवृष्टि से 500 मीटर सड़क बह गई। मतकोट में जोसा से गांधीनगर को जोड़ने वाली सड़क बारिश के कारण पूरी तरह से खस्ताहाल हुई है, जिससे लोगों को कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। ग्राम प्रधान जोसा राजेश रोशन ने शीघ्र मार्ग सही करने की मांग की। अंधड़ चलने से कई स्थानों पर खेतों में खड़ी फसल नष्ट हो गई। भूस्खलन के चलते थल में हरक सिंह का मकान खतरे की जद में आ गया। मनकोट में भारी वर्षा के कारण पेयजल लाइन ध्वस्त हो गई। स्थानीय निवासी किशोर चंद ने जानकारी देते हुए पेयजल लाइन को ठीक किए जाने की मांग की है। उन्होंने बताया कि पेयजल लाइन ध्वस्त होने से दर्जनों परिवारों के समक्ष पेयजल संकट खड़ा हो गया है। जिले के कई मार्गों में मलबा आने से यातायात प्रभावित रहा। आपदा कंट्रोल रूम से मिली जानकारी के अनुसार पिथौरागढ़ में उनतीस एम एम, गंगोलीहाट सतहत्तर दशमलव पाँच शून्य, बेरीनाग बयालीस, डीडीहाट चार दशमलव नौ शून्य, मुनस्यारी दो दशमलव छः शून्य और धारचूला तीन दशमलव छः शून्य बारिश हुई। बारिश के कारण नदी नाले उफान पर हैं। काली नदी चेतावनी लेबर से ऊपर बह रही है। रविवार की सुबह जिले में एक दर्जन से अधिक मार्ग बंद थे। जिलाधिकारी रीना जोशी के निर्देशानुसार मार्ग।
Pithoragarh समाचार न्यूज यूट्यूब चैनल पर नियमित खबरें सुनने के लिए हमसे जुड़ें, समाचार सुनें। धन्यवाद।